Hello my dear students, welcome back with my new video. My name is Amir from A1 Coaching. तो स्टूडेंट कैसे आप सब? I hope बहुत ही अच्छे से होंगे और उम्मीद करता हूँ कि क्लास ट्वेल्व की स्टडी अपनी आप सब स्टार्ट कर चुके होंगे। तो बेटा देखो, लास्ट वीडियो में हम लोग जब Economics पढ़ रहे थे तो उसमें हम लोगों ने demand चैप्टर स्टार्ट किया था, अपना चैप्टर नंबर वन, और जिसमें हम लोगों ने demand, टाइप्स ऑफ demand और फैक्टर अफेक्टिंग demand देख लिया था। उम्मीद करता हूँ वहाँ तक आपको समझ में भी आ गया था। उसी चैप्टर को आज हम कंटिन्यू करेंगे और उसके आगे हम लोग देखेंगे आज कि डिमांड फंक्शन क्या होता है सबसे पहले, ठीक है। तो देखो, demand का मतलब तो आप समझ चुके थे, तो अगर नहीं पता, कोई ऐसा है जो पहली बार आया तो जाके इसका पार्ट वन देखे, तब उसको ये टॉपिक अच्छे से डिटेल में समझ में आ पाएगा आगे का, ठीक है। देखो, जब demand होती है तो कभी demand ज़्यादा होती है, कभी demand क्या होती है, कम होती है। तो ऐसे बहुत से फैक्टर होते हैं जिसकी वजह से demand ज़्यादा होती है, demand कम होती है। वो चाहे वो प्राइस को लेकर हो, भाई हो सकता है कहीं प्राइस ज़्यादा हो गया, महंगा हो गया तो हम लोग demand कम कर देते हैं, प्राइस सस्ता हो गया तो demand बढ़ा देते हैं। टेस्ट एंड प्रेफरेंस हो गया, कोई चीज़ हमारे टेस्ट में आगे में बहुत पसंद आ गई तो उसकी demand हम बढ़ा देते हैं, है ना। वो सब्सटीट्यूट गुड्स के केस में था कि मान लो भाई चाय और कॉफ़ी है, टी और कॉफ़ी है, कॉफ़ी का रेट सस्ता हो गया तो हम लोग कॉफ़ी पीने लगते हैं। तो ऐसे बहुत से रीजन थे जिसकी वजह से हमारी demand कम या ज़्यादा होती है, ठीक है, इफेक्ट होती है। तो जो demand इफेक्ट होती है, जो भी फैक्ट, जिन फैक्टर्स की वजह से, जिन डिटर्मिनेंट्स की वजह से हमारी demand अफेक्ट होती है, उसी का फंक्शनल दिखाना, उसी का रिलेशन दिखाना एक किसमें, अलजेब्रिक फॉर्म में, एक्सप्रेशन में, एक लीनियर इक्वेशन के फॉर्म में, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, demand फंक्शन। तो demand फंक्शन एक मोस्टली ना के बराबर ऐसा कुछ खास नहीं है कि बहुत डिफिकल्ट हो, एक सिंपल सा टॉपिक है demand फंक्शन क्या है, जहां पर एक लीनियर इक्वेशन के फॉर्म में आप दिखाते हो क्या रिलेशन है demand और उसके डिटर्मिनेंट्स के बीच में, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा जी, demand फंक्शन बोलते हैं, ठीक है। तो देखो क्या लिखा है, demand function states the relationship. Demand function क्या बताता है, states the relationship between the demand, between the demand, देखो देखो डीएन यहाँ पर क्या है, demand है, ठीक है, फॉर अ प्रोडक्ट, किसी भी प्रोडक्ट के लिए, एंड इट्स वेरियस डिटर्मिनेंट्स, ठीक है। तो उसके बीच में क्या रिलेशन है भाई, कोई भी demand है, यहाँ पर डी का मतलब क्या है बेटा, demand, ठीक है, जो, और एन जो है, एन किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, कमोडिटी को या फिर प्रोडक्ट को, किसी भी कमोडिटी को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो किसी भी कमोडिटी के लिए आपकी जब demand होगी, और एफ का मतलब क्या है, फंक्शनल रिलेशनशिप, एफ का मतलब क्या है, फंक्शनल रिलेशनशिप, तो इनके बीच में क्या रिलेशनशिप होगा, तो उसी की बात कर रहा है, ठीक है। तो demand और फंक्शनल रिलेशनशिप किस चीज का, price for the commodity, PN का मतलब है, वाई का मतलब income of the consumer, T का मतलब है टेस्ट एंड प्रेफरेंस, एच का मतलब, ई का मतलब यहाँ पर है एक्सपेक्टेशन फॉर फ्यूचर प्राइस, ठीक है। तो एच का मतलब क्या है, एच का मतलब होता है पॉपुलेशन से मतलब है, और वाई बार का मतलब है बेटा state the distribution of income, किससे है, state the distribution of income, और जी का मतलब है गवर्नमेंट पॉलिसी, क्या है, गवर्नमेंट पॉलिसी। तो इसी सारी चीज़ को आप लिख भी सकते हो यहाँ पर। वाई का मतलब क्या हो गया, income of the consumer, ठीक है, इनकम हो गई। ई क्या है, फ्यूचर एक्सपेक्टेशन, कि भाई फ्यूचर में क्या प्राइस होगा, क्या ज़्यादा होगा। जो अभी आप लोगों ने डिटर्मिनेंट्स पढ़े थे ना लास्ट वीडियो में, बस उसी चीज़ को नॉर्मल से आपको अलजेब्रिक इक्वेशन में दिखाना, इक्वेशन के फॉर्म में दिखाना, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, डिमांड फंक्शन। ठीक है, क्लियर है। तो सारी चीज़ को लिख नहीं रहा हूँ मैं, आपको नोट्स दूंगा उसमें लिखा रहेगा, लिखना चाहो तो लिख सकते हो। एच फॉर क्या है, पॉपुलेशन के लिए हो गया आपका, और ये वाई खाली जो होगा वो इनकम के लिए होगा, और वाई बार क्या होगा, वाई बार आपका होगा डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम। किसके लिए होगा, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम। क्लियर, समझ में आया कि नहीं? उम्मीद करता हूँ अच्छे से समझ में आ गया होगा। स्क्रीनशॉट लेना है इसका तो ले लो डेफिनेशन का, आपके दो नंबर में अगर आएगा तो शॉर्ट में तो आप उसको लिख देना। ठीक है, क्लियर, जल्दी स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बढ़ते हैं इसके। ठीक है बेटा। हाँ तो बेटा जी चलो अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि law of demand क्या होता है। One of the most important question है बेटा ये आपका क्लास ट्वेल्व में। ठीक है, इस पे इंपॉर्टेंट मार्क कर लो जल्दी से और उसको ध्यान से समझ लो। Law of demand चैप्टर का नाम भी है demand and law of demand. तो डिमांड तो जान चुकी हो, अब law of demand जानने की बारी आ गई है, समझे कि नहीं समझे। और पहली बार ऐसे बच्चे जो पहली बार आए हों चैनल पे, उनको मैं बता दूं कि Telegram चैनल ज्वाइन कर लो, वहां पे जितने भी नोट्स वगैरह होंगे आपको मिल जाएंगे। और कोई डाउट हो तो Instagram भी आप मेरा ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आपके लिंक है। ठीक है, तो देखो अब जल्दी से law of demand क्या होता है। Law of demand देखो हम लोग ने पढ़ा था अभी नॉर्मली पहले वाले जो फैक्टर था प्राइस ऑफ the commodity में, कि जब कभी भी प्राइस बढ़ता है तो डिमांड क्या होती है, घटती है। जब प्राइस बढ़ता है डिमांड घटती है, और प्राइस घटता है तो डिमांड बढ़ती है, यही पढ़ा था। ठीक है, तो जो पहला वाला फैक्टर था प्राइस ऑफ the commodity, उसी को ही फॉलो करता है law of demand. समझ में आई बात? ये तो एकदम सिंपल है law of demand. Law of demand क्या है, जब प्राइस बढ़ेगा तो डिमांड घटेगी, जब प्राइस घटेगा तो डिमांड बढ़ेगी। बस एक चीज याद रखना, वहां पर लिखना others factors will be constant, other factors will be constant या फिर रिमेनिंग इक्वल कांस्टेंट। ठीक है, या आप इक्वल भी लिख सकते हो। मतलब कहने का कि जितने अदर फैक्टर थे उसको हम लोग कांस्टेंट मान लेंगे। मतलब पहला वाला फैक्टर जो था प्राइस ऑफ the commodity, सिर्फ वही काम करेगा, पहला वाला फैक्टर अफेक्टिंग। उसके बाद टेस्ट एंड प्रेफरेंस हो गए, सब्सटीट्यूट गुड्स हो गया, इनकम ऑफ the consumer हो गया, उसको हम लोग क्या मान लेंगे बेटा, उसको हम लोग मान लेंगे कांस्टेंट, कि उसमें कोई भी चेंज नहीं हो रहा है। तो law of demand तभी काम करेगा जब आप अदर फैक्टर को कांस्टेंट मानेंगे। तो law of demand क्या बोलता है, जब प्राइस बढ़ता है डिमांड घटती है, प्राइस घटता है तो डिमांड बढ़ती है, लेकिन अदर फैक्टर्स क्या होंगे, कांस्टेंट होंगे। समझ में आई बात? नहीं तो अगर अदर फैक्टर को कांस्टेंट नहीं मानोगे तो वहां पर law of demand आपका काम नहीं करेगा। भाई law of demand बोलता है प्राइस बढ़ता है तो डिमांड घटती है, लेकिन और प्राइस घटता है डिमांड बढ़ती है। लेकिन ऐसे बहुत से केसेस है, इनकम ऑफ the consumer हो गया, यहाँ पर क्यों बोला प्राइस बढ़ा तो डिमांड घटी और प्राइस घटा तो डिमांड बढ़ी, लेकिन ऐसा हमेशा थोड़ी है। अगर कंज्यूमर की इनकम बढ़ जाती है तो डिमांड बढ़ा देता है, वहाँ पर ये रूल फॉलो नहीं करेगा। कोई चीज़ टेस्ट में आ जाती है तो डिमांड बढ़ जाती है, फिर प्राइस का फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे आपके कोई चीज़ पसंद आ गई है तो फिर आप नहीं देखते हो प्राइस वगैरह, फिर आप पीते हो, समझ में, आप खाते हो, आपको वही फ़र्क नहीं पड़ता, आप खरीदते हो, तो वही बोल रहे हैं। तो लॉ ऑफ डिमांड तब काम नहीं करेगा। इसलिए जो अदर फैक्टर्स है, जितने भी taste of taste and preference वाले, सब्सटीट्यूट गुड्स वाले, गवर्नमेंट पॉलिसी वाले, सबको क्या मानना पड़ेगा, कांस्टेंट मानना पड़ता है, ठीक है। तो इस लाइन को जरूर से लिखना। देखो बुकिश लैंग्वेज में क्या लिखा हुआ है, the law of demand states that other things be remaining equal. वही चीज कांस्टेंट बोलो चाहे इक्वल बोलो, एक ही बात है। तो law of demand states that other things remaining equal, जितने भी अदर थिंग्स उसको हमें क्या मानना पड़ेगा, इक्वल मानना पड़ेगा। The quantity demanded of a commodity increases, the quantity of a, the quantity demanded of a commodity increases when its price falls. तो बोल रहा है जब प्राइस फॉल्स होगा, जब प्राइस फॉल्स होगा तो क्वांटिटी डिमांडेड क्या होगी, इंक्रीज होगी। एंड डिक्रीजेस, कब होगा डिक्रीज होगा भाई, व्हेन इट्स प्राइस राइजेस, जब प्राइस बढ़ेगा तो डिमांड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। समझे कि नहीं समझे? तो ये होता है आपका बेटा जी लॉ ऑफ डिमांड। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा, ठीक है। इसको रफ कर दूँ इतना, चलो रफ कर देता हूँ, ठीक है। अब आपके बाद, इसके बाद जो आपका सिलेबस में आपके आगे है वो है आपका डिमांड शेड्यूल। क्या है? Demand schedule. तो आप लोग से उसे पेपर में ये भी पूछ सकता है कि बताओ भाई लॉ ऑफ डिमांड क्या होता है, एक्सप्लेन करो। उसके बाद डिमांड शेड्यूल बनाओ उसका, और डिमांड कर्व बनाओ, ठीक है। पहले डिमांड शेड्यूल की बात कर लेते हैं। डिमांड शेड्यूल होता क्या है, जब प्राइस बढ़ता है घट, डिमांड घट, प्राइस बढ़ता है डिमांड घटती है, प्राइस घटता है डिमांड बढ़ती है, पता है। तो इसी चीज़ को जब आप टेबुलर फॉर्म में दिखाते हो, किसमें बेटा जी, टेबुलर फॉर्म में, T A B U L A R, tabular form में जब भी आप कभी भी दिखाओगे तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डिमांड शेड्यूल बोलते हैं। टेबुलर फॉर्म में कैसे दिखाएंगे बेटा, ऐसे, ठीक है। तो ये आपका होगी, क्या करोगे यहाँ पर आप लिखोगे प्राइस, क्या लिखोगे आप, प्राइस, और एक साइड लिखोगे आप लोग डिमांड, ठीक है। तो टेबुलर फॉर्म में दिखाएंगे। कैसे दिखाएंगे भाई टेबुलर फॉर्म में? अब मान लो कोई भी चीज़ है, जैसे मान लो आपका हो गया, मान लो आप मिल्क लेते हो, दूध लेते हो ना, तो आपका मिल्क जो है यहाँ पे लीटर में आता है, तो यहाँ पे यूनिट शो कर सकते हो लीटर। तो अब देखो जब प्राइस आपका फिफ्टी रुपये लीटर्स का, जब दूध आपको पचास रुपये लीटर मिलता था तो लोग कितना लेते थे भाई, तब लोग जो है दूध लेते थे एक लीटर, ठीक है। डिमांड कितनी थी, एक लीटर की, लेकिन प्राइस सस्ता हो गया, कितने का हो गया, चालीस रुपये का हो गया। डिमांड कितनी हो गई, डिमांड हो गई दो लीटर की। प्राइस तीस हो गया, डिमांड कितनी हो गई, तीन लीटर की।
प्राइस चालीस हो, सॉरी प्राइस बीस हो गया यानी कि ट्वेंटी हो गया, demand कितनी हो गई, फोर हो गई। समझ में आ रही बात? तो ये क्या शो कर रहा है, ये सिर्फ और सिर्फ आपको इतना बता रहा है कि जब आपकी देखो जैसे प्राइस घट रहा है तो demand क्या हो रही है, बढ़ रही है। जब प्राइस बीस तीस चालीस पचास ऊपर की तरफ बढ़ रहा है तो demand धीरे धीरे क्या हो रही है, कम हो रही है। यही तो मैंने बताया था ना कि law of demand क्या बताता है, जब प्राइस बढ़ता है तो demand घटती है, प्राइस घटता है तो demand बढ़ती है। तो इसी चीज़ को demand शेड्यूल क्या है, जब इसी चीज़ को जो है demand को हम लोगों ने जब आपके रिप्रेजेंट कर दिया टेबुलर फॉर्म में, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं बेटा जी, demand शेड्यूल बोलते हैं। समझ में आई बात? अब demand शेड्यूल भी दो तरह का होता है, demand शेड्यूल भी दो तरह का होता है, याद रखना। एक होता है इंडिविजुअल demand, क्या होता है भाई, एक होता है इंडिविजुअल demand, और बेटा एक दूसरा होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मार्केट demand. क्या होता है, मार्केट demand. इंडिविजुअल demand क्या होता है मैंने बताया है पहले आप लोगों को। इंडिविजुअल demand जब किसी एक पर्सन की बात होती है उसको हम लोग इंडिविजुअल demand बोलते हैं। मार्केट demand क्या होती है सर, मार्केट demand जब हम लोग दो या दो से ज़्यादा लोग की बात करते हैं वहाँ पर मार्केट demand होता है। तो ये किसका शेड्यूल है, ये आपके इंडिविजुअल demand का शेड्यूल है। किसका है, इंडिविजुअल demand का। तो अभी हम लोग कर्व बना के देखते हैं कर्व कैसे बनता है, इसके बाद हम लोग मार्केट demand का भी शेड्यूल और कर्व बनाएंगे, ठीक है। तो अभी इंडिविजुअल demand की बात करते हैं, तो ये तो समझ में आ गया कैसे बनता है। अब इसका कर्व भी बना के देख लो भाई जल्दी से किस तरह बनेगा इंडिविजुअल demand कर्व। तो ये तो आप लोगों को पता हो कैसे बनता है। देखो भाई छोटी सी चीज़, यहाँ पे देखिए आपने लिया एक, फिर यहाँ से एक लाइन लो, इसको हम लोग बोलते हैं एक्स एक्सिस, मैथ्स में पढ़ा होगा, और इसको हम लोग क्या बोलेंगे, वाई एक्सिस। आप लोग स्केल से बनाना बेहतरीन, ठीक है। तो यहाँ पर कितना होगा आपको पॉइंट ले लो जीरो, कहीं माइनस में होगा तो नीचे ले आना, ठीक है। तो यहाँ पर देखो इस साइड आप लोग लिखोगे प्राइस और इधर क्या लिखोगे, क्वांटिटी डिमांडेड या क्वांटिटी demand खाली लिख लो चल जाएगा, इतना इतना कोई नहीं देखता, ठीक है। तो अब प्राइस कितना है, बीस, बीस तीस चालीस पचास, तो इसको, इसको इस तरह से लो, यहाँ पर ले लो टेन, फिर थोड़ा सा ऊपर जाओ कितना हो गया ट्वेंटी, फिर ले लो थर्टी, फिर ले लो बेटा जी फोर्टी, और फिर थोड़ा सा ऊपर जाओ यहाँ पे ले लेते हैं हम लोग फिफ्टी, ठीक है। तो इस तरफ हम लोगों ने क्या ले लिया, प्राइस ले लिया दस बीस तीस चालीस पचास, ठीक है कि नहीं, ठीक है। चलो फोर्टी को थोड़ा सा और ऊपर बनाओ, ये इस तरह से आपको बनाना है। अब इसके बाद यहाँ पे ले लो, यहाँ पे कैसे होगा, ज़ीरो है, यहाँ पे आप वन कर लो, यहाँ पर आप टू कर लो, यहाँ पर आप थ्री कर लो, यहाँ पर आप फोर कर लो, ठीक है। फाइव भी आप कर सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं जितना है उतना ही लेना है, इतना तो पता होना चाहिए आप लोगों को, ठीक है। आप चाहो तो बढ़ा के भी लिख सकते हो, ठीक है, स्पेस नहीं तो इसलिए मैंने नहीं लिखा। अब देखो जब फिफ्टी था प्राइस तो demand कितनी थी, वन, तो फिफ्टी पे कितनी थी, वन, तो यहाँ पे आपका कुछ आएगा ए, एक आपने ये पॉइंट बना लिया, ठीक है सर। जब फोर्टी थी demand कितनी थी बेटा, टू, फोर्टी थी demand कितनी थी, हम्म, यहाँ पास थी, ठीक है। आप लोग एकदम स्केल से नाप के बना लेना, यहाँ पर तो भाई बन रहा है, बस काम चल जा रहा है। थर्टी पे कितनी थी बेटा जी, थ्री थी। थर्टी पे जाओगे कितनी हो जाएगी, हम्म, कुछ यहाँ पर आएगा, ठीक है, यहाँ पर। उसके बाद ट्वेंटी पे कितनी थी डिमांड, फोर थी, तो ट्वेंटी यहाँ है, फोर यहाँ है, तो ट्वेंटी यहाँ है और फोर यहाँ है, ठीक है। तो इस तरह से बनेगा। तो ये देखो क्या इस तरह से कुछ लाइन बनी जाएगी यहाँ पे, ये बन गई, समझ में आ रही बात। इसको आप नाम देना चाहते हो तो आपको डिमांड हो गया ए बी सी डी, इसको आप नाम दे सकते हो, ठीक है। ये आपको नाम दे दिया, खत्म, डेट्स it. तो यहाँ पर कैसा बना, एक इस तरह से भी आप कर सकते हो, यूं, सॉरी तीन चार, ये हो गया। कैसा स्लोप बन रहा है दिख रहा है आपको, तो यहाँ पर ये बन रहा है आपका डाउनवर्ड स्लोप। कैसा बन रहा है, डाउनवर्ड स्लोप बन रहा है, ठीक है। डाउनवर्ड स्लोप क्यों बन रहा है भाई, जब कभी भी इतना याद रखना, डाउनवर्ड स्लोप हमेशा बनेगा जब कभी भी डिमांड बढ़ेगी। अगर प्राइस घटने की वजह से डिमांड बढ़ेगी तो वहां पर क्या बनेगा आपका, डाउनवर्ड स्लोप बनता है, ठीक है, हमेशा। अभी आगे क्वेश्चन बनेगा आपका कि डाउनवर्ड स्लोपिंग क्यों आपका डाउनवर्ड, मतलब डाउनवर्ड स्लोप ही क्यों बनता है हमेशा, ठीक है। तो अभी इस क्वेश्चन में आगे हम लोग देखेंगे, फिलहाल अब इतना समझ लो, जब कभी भी डिमांड बढ़ती है तो वहां पर क्या होगा, आपको डाउनवर्ड स्लोप देखने को मिलेगा, ठीक है। क्लियर हुआ, समझ में आया। इस तरह से आपका बनता है इंडिविजुअल डिमांड। किस तरह से बनता है इंडिविजुअल डिमांड का। नॉर्मली अगर आप लोग बनाओगे इस तरह से तो ये आपका यूं इस तरह से यूं करके आपको कुछ बनता है, ठीक है, इस तरह से बनता है, ठीक है। बुक की के बुक के हिसाब से अगर आप चाहो डायरेक्टली बनाना तो ये आपका पॉइंट ए हो जाएगा, यहाँ पर आप पॉइंट बी भी थोड़ा सा और यूँ ले सकते हो, यूं करके, ठीक है। पॉइंट ए ले लेना यहाँ पर, यूं करके, पॉइंट बी ले लेना, यहाँ पर पॉइंट सी ले सकते हो, फिर थोड़ा सा यूं लेके जाओ, यहाँ पर आप पॉइंट डी ले लेना, ठीक है। इसको अपना बेहतरीन बना लेना इस तरह से, ठीक है। तो ये हो गया आपका कौन सा बेटा, इंडिविजुअल डिमांड कर्व और individual demand schedule. I hope अच्छे से समझ में आ गया होगा। स्क्रीनशॉट लेना, जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, फिर हम लोग मार्केट डिमांड का भी देखते हैं जल्दी से कि मार्केट डिमांड शेड्यूल और मार्केट डिमांड कर्व कैसे बनता है। हाँ तो बेटा देखो, चलो अब देखते हैं कि मार्केट डिमांड शेड्यूल क्या होता है, मार्केट डिमांड कर्व कैसे बनता है, ठीक है। तो डिमांड शेड्यूल जब एक पर्सन की बात होती थी, मार्केट डिमांड का शेड्यूल का मतलब क्या है, जब दो या दो से ज़्यादा लोग की बात होगी, मतलब जब दो या दो से ज़्यादा लोग मिलकर किसी भी पर्टिकुलर प्रोडक्ट की डिमांड कर रहे होंगे, उसको हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, मार्केट डिमांड बोलते हैं, ठीक है। तो मार्केट डिमांड शेड्यूल कैसे बनता है, पहले तो आप प्राइस लिख लो। मान लो किसी का प्राइस हंड्रेड है, नाइन्टी है, एट्टी है, सेवेंटी, घटते हुए क्रम में दिखा दिया। घटते हुए क्रम का मतलब क्या है, डिसेंडिंग में जैसे जैसे प्राइस कम होगा तो डिमांड पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है। तो मान लो कोई पर्सन ए है, कोई पर्सन बी है, आप चाहो तो नाम भी ले सकते हो, आप चाहो तो सी भी ले सकते हो। मैंने दो या दो ज़्यादा बोला है मार्केट में तो मैंने दो ही लिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो गया, <coughs> जब प्राइस इसका कितना था, हंड्रेड था, तो वहाँ पर कितना था, डिमांड कितनी करता था ये, एक करता था। फिर जब नाइन्टी हो गया, डिमांड कितनी क्वान्टिटी करने लगा, दो की। एट्टी हो गए तो कितनी करने लगा, तीन की, और सेवेंटी हो गए तो कितने करने लगा, फोर की। उसी की जगह पे कोई पर्सन बी था, तो जब प्राइस हंड्रेड था तो वो डिमांड कितनी करता था, दो करता था, जब 90 हो गई demand कितने करने लगा वो तीन करने लगा, जब 80 हो गई तो चार करने लगा, और 70 हो गई तो पाँच करने लगा। मतलब कहने का मतलब क्या हो गया, ए हो चाहे बी हो चाहे सी हो, जैसे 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 प्राइस घटा तो इन लोगों ने demand क्या कर दी, बढ़ा दी। जैसे demand बढ़ाई, जैसे जैसे प्राइस बढ़ा इन्होंने demand क्या कर दी, कम कर दी। ए ने भी कर दी, बी ने भी कर दी। अगर आपको सी दिखाना हो तो आप सी भी यहाँ पर लिख के दिखा सकते हो, बट दो, दो में काम आपका हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर यहाँ क्या करना है, टोटल मार्केट demand, ये तो इंडिविजुअल ए की है, ये तो इंडिविजुअल बी की है, आपको टोटल मार्केट demand दिखानी है। टोटल मार्केट demand कैसे दिखाओगे, दोनों को ऐड कर दो, टू और वन कितना हुआ बेटा थ्री, टू और थ्री कितने कितना हुआ फाइव, फाइव फोर और थ्री कितना हुआ सेवन, फाइव और फोर कितना हुआ बेटा जी नाइन। समझ में आई बात। तो ये हो गया आपका मार्केट demand शेड्यूल। इस तरह से आपका मार्केट demand शेड्यूल <coughs> सॉरी बनता है, ठीक है। अब इसी को अगर हमें रिप्रेजेंट करना हो किसमें, मार्केट demand कर्व में, किसमें, मार्केट demand कर्व कैसे बनेगा, तो देखो पहले तो आपको बनाना तो खाली ये वाला है, लेकिन अगर हमें इसको इसको दिखाना हो तो कैसे बनेगा भाई, तो पहला वाला ले लो, मान लो आपने ये लिया, एक आपने ले लिया एक्स एक्सिस, एक आपने लिया वाई, तो यहाँ पर हो गया आपका ज़ीरो, कितना ले लोगे, इस साइड आपका होता है प्राइस, इस साइड होता है क्वांटिटी डिमांडेड, तो यहाँ पर कितना है, आ, प्राइस में आपका सबसे पहले है सेवेंटी से स्टार्ट हुआ ना, तो यहाँ पर लिख लो सेवेंटी, आपका हो गया एट्टी, फिर आपका हो गया नाइन्टी, फिर आपका हो गया बेटा हंड्रेड। यहाँ पर कितनी है demand, वन टू थ्री, थोड़ा सा आके ले लो, वन टू थ्री फोर। पहले वाले कैसे बनेगा, हंड्रेड था तो कितना थी demand, हंड्रेड था तो कितनी थी, वन थी, ठीक है। नाइन्टी तो कितना हो गया बेटा, टू हो गई, ठीक है। और जब एट्टी तो कितना हो गई बेटा आपकी demand, थ्री हो गई, देखो कम होती जा रही। और सेवेंटी तो कितनी हो गई, फोर हो गई। धीरे धीरे इस तरह करते करते कम हो गई। तो ये आपका बन गया कैसा, देखो किस तरह से बन गया ये, किसका कैसा है ये आपका डाउनवर्ड स्लोप, ठीक है। कैसे बनेगा इसको दिखाएंगे तो हम लोग यूं यूं तीन, और ये आपका हो गया फोर, ठीक है। जब आप स्केल से बनाओगे एकदम एग्जैक्टली आपका बन जाएगा, वहाँ पर दिक्कत इतनी नहीं होगी, ठीक है। इस तरह से यूँ बनेगा, ठीक है। तो ये कैसा हो गया आपका इंडिविजुअल का पहला। अगर हम दूसरा बनाए तो कैसे बनेगा भाई, इसी तरह से सेम दूसरा ही बन जाएगा। यहाँ पर जाएगा एक्स एक्सिस, यहाँ पर जाएगा वाई। तो अगर यहाँ पर हम लोग दिखाएंगे जीरो तो प्राइस कितना ले सकते हैं, वन टू थ्री फोर, स्पेस की कमी है थोड़ा और बड़ा करो, यहाँ पर फाइव दिखा दो, यहाँ पर मान लो वाई एक्सिस है, ठीक है। <coughs> यहाँ पर कितना है, अरे सॉरी सॉरी, यहाँ पर तो प्राइस दिखाना था ना, गलती होगी बाई मिस्टेक, सॉरी। यहाँ पर कितना हो जाएगा सेवेंटी एट्टी नाइन्टी, और यहाँ पर कितना होगा हंड्रेड, और यहाँ पर कितना होगा वन टू वन, यहाँ पर कितना होगा बेटा जी टू थ्री फोर, और यहाँ पर कितना होगा फाइव, ठीक है। ये हो गया आपका एक्स एक्सिस, ये हो गया वाई एक्सिस को बना के दिखा दो। हंड्रेड पे कितना है टू, हंड्रेड पे कितना है, टू है, ठीक है सर। नाइन्टी पे कितना है, थ्री है, ठीक है। नाइन्टी पे कितना है आपका, ए, कुछ यहाँ पर बनेगा थ्री है। और एट्टी पे कितना है आपको बेटा, फोर है, तो एट्टी का फोर बना दो। और सेवेंटी पे कितना है, फाइव है, तो यहाँ पे कुछ बन जाएगा, ठीक है। तो यूँ इस तरह से आपका बन जाएगा क्या, आपका कौन सा कर्व बन जाएगा, ये दूसरे वाले का डिमांड फॉर बी के लिए वही बन रहा है, डाउनवर्ड स्लोप पर ही, डाउनवर्ड, डाउनवर्ड स्लोप ही बनेगा, ठीक है। लेकिन आपको एग्जैक्टली बनाना कौन सा, ये वाला, तो ये मैंने आपको समझाने के लिए बना दिया। लेकिन मार्केट डिमांड कैसे बनेगा, वही सेम लास्ट वाला लोगे, यहाँ पर आप जल्दी से, यहाँ पर आपने दिखाया एक्स एक्सिस, यहाँ पर आपने दिखाया वाई एक्सिस, यहाँ पर आप लोगे प्राइस, यहाँ पर आप लोगे क्वांटिटी डिमांड। तो कितनी कितनी थी यहाँ पर बेटा जी, यहाँ पर कितनी थी, जीरो। तो हंड्रेड जिसे है यहाँ पे आप ले लो, मान लो हमने ले ली यहाँ पे सेवेंटी, फिर मैंने ले ली एट्टी, <coughs> फिर मैंने ले ली नाइन्टी और फिर मैंने ले ली हंड्रेड। और यहाँ पर कितना है, थ्री फाइव सेवन नाइन, तो वन वन ले लेते हैं। यहाँ पर मान लो मैंने ले ली वन थ्री फाइव सेवन और लास्ट में कितनी है, नाइन, ठीक है। यहाँ पर कौन सा एक्सिस है आपका बेटा, एक्स एक्सिस है, ठीक है। इस तरह से बनाना है। अब बनाने तो आता ही होगा मुझसे पहले, आप लोग बनाओ जल्दी से अपनी अपनी कॉपी में। हंड्रेड पे कितना है, थ्री, हंड्रेड पे कितना है बेटा जी, थ्री, तो हंड्रेड कहाँ है, ये है, थ्री कहाँ है, ये आपका ये है, ठीक है। फिर उसके बाद नाइन्टी पे कितना है बेटा, फाइव, नाइन्टी पे कितना है, फाइव, तो फाइव कहाँ है, ये है और ये है, ठीक है, ठीक है सर। एट्टी पे कितना है बेटा जी, सेवन, तो एट्टी कहाँ है, सेवन कहाँ है, ये है, तो जल्दी से एट्टी पे सेवन बना लो। और लास्ट में आपका सेवेंटी पे कितना है, नाइन, सेवेंटी पे कितना है, नाइन, यहाँ पे आप इसको बना लो, ठीक है। तो ये आपका बन जाएगा। अगर इसको हम बनाएंगे तो कैसे जाएगा, कुछ यूँ जाएगा, ठीक है। वहाँ पे अपना पॉइंट हिसाब से बना लेना, जब स्केल से बनाओगे दिक्कत इतनी नहीं होगी। आप इसको दे सकते हो point A B C D, नाम देने का मन करे यहाँ पे भी आप लोग दे सकते हो A B C D, A one B one, जो भी मन करे आप दे सकते हो, एक्स वाई जेड कुछ भी, ठीक है। तो कैसा बना डाउनवर्ड्स, वही बनेगा सेम। यहाँ से लेके आओगे एक, एक आप यहाँ से कर सकते हो, इसको यूँ ऐसे बना सकते हो और ऐसे करके यूँ बना सकते हो, डेट्स it, ठीक है, क्लियर है। तो ये आपका यूँ ऐसे करके जाएगा। अगर आप इसको ऐसे ले जाना चाहो तो यहाँ पे ऐसे बनता है ना, यूँ ऐसे करके, जब स्केल से बनाओगे तो यूँ आपका ऐसे बन करके बन जाएगा, ठीक है। इसका थोड़ा सा क्या होता है, मोर इलास्टिक होता है, याद रखना। कहीं बोले इंडिविजुअल डिमांड करो, मार्केट डिमांड में कर्व क्या होता है, तो उसमें लिखना कि मार्केट डिमांड जो होता है वो क्या होता है, मोर इलास्टिक होता है। मोर इलास्टिक का मतलब क्या है सर, मोर इलास्टिक का मतलब बेटा ये होता है कि इंडिविजुअल डिमांड में जितना चेंज होता है उसके कंपैरिजन में मार्केट डिमांड में ज़्यादा चेंज होता है। भाई इसमें देखो एक दो तीन चार, लेकिन इसमें क्या तीन पाँच सात नौ आगे तक गया ना, तो इंडिविजुअल डिमांड के कंपेयर में मार्केट डिमांड कर्व में ज़्यादा होता है चेंज, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्या होता है, मोर इलास्टिक होता है, ठीक है। क्या होता है, मोर इलास्टिक होता है। इसको थोड़ा सा ऐसे करके यूँ बना लेना, बन जाएगा, ठीक है। स्केल से बनाना आप लोग, ठीक, क्लियर, समझ में आया। तो इस तरह से आपका बनता है क्या, मार्केट डिमांड कर्व। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक अच्छे से समझ में आ गया। स्क्रीनशॉट लेना है, जल्दी स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे देखते हैं।
हाँ तो बेटा चलो अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि assumption of the law of demand क्या होता है, ठीक है। तो देखो बेटा अभी आप लोगों ने सब कुछ लॉ ऑफ डिमांड पढ़ लिया, ठीक है, उसके डिमांड शेड्यूल डिमांड का सारी चीज़ देख ली। तो जो लॉ ऑफ डिमांड जब हम लोगों ने पढ़ा तो हमने लोगों ने देखा जब प्राइस बढ़ता है, जब प्राइस बढ़ता है तो डिमांड घटती है, प्राइस घटता है तो डिमांड बढ़ती है, और लॉ ऑफ डिमांड कहता है। और साथ ही साथ में क्या था, अदर फैक्टर्स कांस्टेंट, ये था कि नहीं था बताओ? लॉ ऑफ डिमांड तो पता समझ में आ गया ना, other factors will be constant. तो अदर फैक्टर जो कांस्टेंट होंगे, है ना, उस तो हम लोगों ने क्या माना, कुछ एज्यूम किया ना कि जब प्राइस बढ़ता है डिमांड घटती है, ये तो है लॉ ऑफ डिमांड में जब लॉ ऑफ डिमांड तभी काम करेगा जब अदर फैक्टर्स क्या होंगे, कांस्टेंट होंगे, ये हम लोगों ने एज्यूम किया। तो वही क्या है, वही एजम्पशन है। तो अगर आपसे पूछ ले कि assumption of the law of demand क्या है, तो लॉ ऑफ डिमांड को मानने के लिए हमें कुछ चीज़ें एज्यूम करनी पड़ती है। तो क्या चीज़ें एज्यूम की, वही सारी चीज़ें एज्यूम की जो उसके अदर फैक्टर्स थे। क्या क्या, there should be no change in in the income of the consumer, income consumer की इनकम में कोई भी चेंज नहीं हुआ तभी लॉ ऑफ डिमांड काम करेगा। तो हम लोगों ने उसको क्या किया, एज्यूम करा है, माना है भाई कि इनकम ऑफ द कंज्यूमर में कोई चेंज नहीं होगा। There should be no change in the taste and preference, taste and preference में कोई चेंज नहीं होगा, price of the related commodities में कोई चेंज नहीं होगा, साइज ऑफ पॉपुलेशन में कोई चेंज नहीं होगा, distribution of income should not change, distribution income में कोई चेंज नहीं होगा, सबकी इनकम सेम है। There is no expectation of change in future, और कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है फ्यूचर में कोई प्राइस चेंज नहीं होगा, हमेशा प्राइस इक्वल रहेगा। ये आपने एज्यूम कर लिया तभी लॉ ऑफ डिमांड आपका काम करता है। तो अगर आपका एजम्पशन पूछ लेता है कभी भी दो तीन नंबर में छोटे क्वेश्चन में आ जाता है कि assumption of the law of demand क्या है, तो मैक्सिमम सिक्स पॉइंट पूछ सकता है, छह नंबर से क्वेश्चन ऊपर आता नहीं है, पूरे छह पॉइंट लिख दिए हैं, ठीक है। वैसे लेकिन क्वेश्चन बनेगा तो शॉर्ट क्वेश्चन में बनेगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका एजम्पशन। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक अच्छे से समझ में आपके आ गया होगा, ठीक है। तो चैप्टर को तो, तो आज की वीडियो को यहीं तक रखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि डाउनवर्ड स्लोप क्यों जाता है, क्या रीज़न है, और नेक्स्ट वीडियो में ही जो कल वीडियो आएगी उसमें आपका ये चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। तो पार्ट तीन में, तीन पार्ट में आपका चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। चैप्टर काफ़ी लंबा है, वन शॉट में अगर करोगे तो देखोगे डेढ़ घंटे का मैक्सिमम, इससे ज़्यादा नहीं होगा, बट मेरे हिसाब से ये बेस्ट है कि आप थोड़ा थोड़ा करो, क्योंकि लॉन्ग चैप्टर एक बार में आपसे ओवर कर जाएगा और डिफिकल्ट चैप्टर में आता है, थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल क्या चैप्टर है, ये नहीं कि आप रटोगे और आपका काम हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। कोई डाउट रहेगा तो कमेंट सेक्शन में Instagram पे कॉन्टैक्ट कर लेना। मिलते हैं न्यू वीडियो में, और तब तक के लिए थैंक यू से पहले वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों को भी शेयर कर देना, ठीक है। तो मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।